ये हम इस तरह की
इकोनॉमी में करना चाहिए, जैसे इंडिया में गूगल है, गूगल का हेडक्वार्टर इंडिया में भी है, अमेज़न है, अमेज़न प्राइम है, नेटफ्लिक्स का ऑफिस है, मज़ीद जो स्टारबक्स है, स्टारबक्स कॉफ़ी वो उधर है।
बड़ी ऐसी कंपनीज हैं
इधर तो इंटरनेशनल फ्रेंचाइज बस दो ही हैं, एक मैकडोनल्ड और एक के एफ सी। उसके
और इंडिया ने अगर वो एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया तो वो पाकिस्तान के लिए नहीं बनाया।
अच्छा, वो किसके लिए बनाया?
वो उन्होंने चाइना के लिए बनाया, क्योंकि उनका चाइना के साथ वो कन्फ्लिक्ट चल रहा है। लद्दाख वाला पॉइंट भी आप वो पीछे जो उन्होंने किया था, मतलब लद्दाख वाली कंट्रोवर्सी आई थी, तो मेरे ख्याल में वो उन्होंने इसलिए बनाया। पाकिस्तान को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
एज़ कम्पेयर टू इस पूरे हमारे जो रीजन है साउथ एशिया, इसमें तीन न्यूक्लियर कंट्री है, चाइना भी है, इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है। वो जो यूएसए है, यूरोपीय यूनियन, जितनी भी कंट्री हैं, वो यहाँ पर चाइना को काउंटर करने के लिए, जिसको हम इंडो पैसिफिक चाइना कहते हैं, उसको उसमें काउंटर करने के लिए वो प्रॉपर यहाँ पर जो है ना वो चाइना इंडिया को सपोर्ट करते हैं। और इंडिया की जो इंडिया की जो इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, उसमें जो उनका होता है वो काम, उसमें वो बहुत उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं।
देखिए जी, डिफेंस का मैटर इस कंट्री से है। अगर कंट्री रहेगी तो डिफेंस होगा, अदरवाइज़ डिफेंस का रखने का कोई फ़ायदा नहीं। तो कंट्री को बचाने के लिए यहाँ पे हमें फिर बात भाई की बिल्कुल दुरुस्त है, जैसे इन्होंने बोला कि इकोनॉमी नेसेसिटी है।
अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं Sohaib chaudhary और आप देख रहे हैं मेरा और आपका YouTube channel real entertainment TV. सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आज मैं जिस टॉपिक पर वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहा हूं वो टॉपिक ये है कि इंडिया ने Vikrant aircraft carrier अपनी नेवी में शामिल किया है और इस टाइम इंडिया दुनिया का छठा ऐसा कंट्री बन चुका है जो कि सलाहियत रखता है एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की। इसी हवाले से पाकिस्तान की आवाम से बात करेंगे कि इंडिया और पाकिस्तान का और किसी फील्ड में कंपटीशन नज़र आए या ना आए, लेकिन डिफेंस की फील्ड में हमेशा हमें कंपटीशन देखने को मिलता है। इंडिया ने ये एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है, इतना बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है, क्या अब पाकिस्तान भी इतनी सलाहियत रखता है कि वो इस लेवल का एयरक्राफ्ट कैरियर बना सकेगा, या फिर पाकिस्तान को फिर सहारा लेना पड़ेगा चाइना का या किसी दूसरे कंट्री का ऐसा प्रोजेक्ट बनाने के लिए? पाकिस्तान के स्टूडेंट्स, पाकिस्तान की अवाम इस हवाले से क्या राय रखती है, जानते हैं पाकिस्तान की अवाम से। और जो मेरी पर्सनल ओपिनियन है वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। सो चलते हैं वीडियो की तरफ और मिलते हैं वीडियो के बाद। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपका नाम?
नायाब।
क्या करते हैं?
लॉ किया है, प्रैक्टिस कर रहा हूँ।
लॉ किया, प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि इंडिया ने Vikrant aircraft carrier अपनी नेवी में शामिल किया है और ये अब इंडिया इस टाइम दुनिया का छठा ऐसा कंट्री हो चुका है जो कि सलाहियत रखता है एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की। आपको पता ही है इंडिया और पाकिस्तान का और किसी फील्ड में कंपटीशन हो या ना हो, लेकिन डिफेंस सेक्टर में काफ़ी कंपटीशन रहता है। अब पाकिस्तान भी क्या ऐसा कोई एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएगा, सलाहियत रखता है?
देखिए, पाकिस्तान एक ऑलरेडी न्यूक्लियर कंट्री है, तो पाकिस्तान की जो अब नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है वो चेंज हुई है। पहले पाकिस्तान एक सिक्योरिटी कंसर्न स्टेट था, 75 ईयर ऐसे चलता रहा, लेकिन अब जो हालात हैं उसमें पाकिस्तान ने मार्च 2022 में एक सॉरी फेब 2022 में एक, एक, एक वो सिक्योरिटी पॉलिसी लेकर आए हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि अब हमारी जो सिक्योरिटी पॉलिसी होगी वो सिक्योरिटी से इकोनॉमिक पे चल पे, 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 पे जाएगी। अब इकोनॉमी का मतलब ये है कि हमारे अगर किसी कंट्री के साथ रिलेशन होंगे या हमारा जितना भी डिफेंस सिस्टम होगा वो रिलेट करेगा इकोनॉमी के साथ।
ज़बरदस्त, क्योंकि आगे अगर जंग भी होती है वो अब इकॉनमी की जंग होगी। अब वो वाला टाइम चला गया कि जब वेपन्स की जंग होती है, अगर होगी तो वो डायरेक्ट न्यूक्लियर न्यूक्लियर वार होगी या फिर इकॉनमी की वार होगी।
देखिए, हमने 75 ईयर्स में अपने न्यूक्लियर सिस्टम को बड़ा अच्छी तरह किया है और हमने मुकाबले करने की हमारे में सकत है। और पाकिस्तान की जो आर्मी है और जो उसकी न्यूक्लियर सिस्टम है वो बहुत अच्छा है, इतना कैपेसिटी रखता है करने की। बट अब जो अगली जंग है वो इकॉनमी वाली है और फिफ्थ जनरेशन वार इसी तरह की।
तो अगर इकॉनमी की बात की जाए तो उस हवाले से भी अगर इंडिया के साथ, क्योंकि हमारा ज़्यादा जो लागत आती है, हमारा जो ज़्यादा वार के हवाले से, या अगर इस तरीके से बात करें जो हम डिफेंस पे लगाते हैं या इंडिया डिफेंस पे लगाता है, वो हमारे बॉर्डर ही आपस में लगते हैं, ठीक है। तो इंडिया इकॉनमी के इकॉनमी वाइज काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग कर चुका है, तो पाकिस्तान फिर कहाँ पर स्टैंड करता है?
देखिए, अब यहाँ पर अगेन एक दूसरी बात आ जाती है कि जियो स्ट्रेटेजी जियो स्ट्रेटेजी क्या है और जियो पॉलिटिक्स क्या है। अब जब हम इसको ग्लोबली देखेंगे तो वहाँ पर जो अमेरिका है वो एज़ कंपेयर टू इस पूरे हमारे जो रीजन है साउथ एशिया, इसमें तीन न्यूक्लियर कंट्री है, चाइना भी है, इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है। वो जो यूएसए है, यूरोपीय यूनियन, जितनी भी कंट्री हैं वो यहाँ पर चाइना को काउंटर करने के लिए, जिसको हम इंडो पैसिफिक चाइना कहते हैं, उसको उसमें काउंटर करने के लिए वो प्रॉपर यहाँ पर जो है ना वो चाइना इंडिया को सपोर्ट करते हैं। और इंडिया की जो इंडिया की जो इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, उसमें जो उनका होता है वो काम, उसमें वो बहुत उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं। जबकि हम पाकिस्तान की को देखते हैं तो पाकिस्तान का जो जो, जो झुकाव है वो चाइना की तरफ ज़्यादा है।
चाइना की तरफ ज़्यादा, चाइना से ही बात याद आई, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ। आपने बोला कि अब हम इकॉनमी पे फोकस कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ों पे, ये जो उनसे मतलब एयरक्राफ्ट कैरियर वगैरह इस तरह पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे। तो पाकिस्तान ऑलरेडी ऑर्डर दे चुका है चाइना को, मतलब चीज़ का कि चाइना हमें ये चीज़ बना कर देगा एयरक्राफ्ट कैरियर। अगर हमारी पॉलिसी चेंज हो चुकी है इस चीज़ को लेकर, फिर हमने ये क्यों उनके साथ डील की?
देखिए, ये एक दो दो मेन बातें हैं। एक तो ये है कि आपके मेजर कंसर्न क्या है, वो ये है कि हमारी इकॉनमी वाले, बाकी आप सिक्योरिटी को एट the end तक इसको निगलेक्ट नहीं कर सकते, तो ये भी चलता रहेगा। लेकिन जो आपका मेन फोकस होगा मुख्तलिफ कंट्री के साथ, हम हमेशा ग्लोबल ब्लॉक पॉलिटिक्स में रहे हैं हमेशा से। सेवेंटी फाइव ईयर में हमने अमेरिका की जंग लड़ी है, हमने कभी चाइना की जंग जंग लड़ी है, कभी किसी की लड़ी है। तो अब हमने ये कहा,
तो वो हमारी बेवकूफ़ी थी या अक्लमंदी थी?
लेकिन उसमें भी अब पाकिस्तान का फ़ायदा था। अब ये देखें ना, पाकिस्तान को हमेशा, पाकिस्तान जब बना तो उस वक्त एक सिक्योरिटी कंसर्न था, हमारे एक तरफ अफगानिस्तान था, दूसरी तरफ इंडिया था, तो दोनों से हमें मसले थे।
ज़्यादा फ़ायदा हुआ नुकसान हुआ?
तो हमने हम उस तरफ, हमारे पास दो ऑप्शन थे, हम रशिया जाते या हम अमेरिका जाते। हमारे अगर रशिया जाते तो हमारे रशिया के ऑलरेडी इंडिया के साथ तल्लुकात बहुत अच्छे थे, क्योंकि जो जवाहरलाल नेहरू थे और उन, क्योंकि वो जब वो कैबिनेट में वो उनका फॉरेन मिनिस्टर थे तो उनके रिलेशन अच्छे थे। हमारे पास एक मेन मसला ये था कि हम, हम अमेरिका पास के पास जाएँ और वहाँ से हमें सिक्योरिटी मिले और पैसा मिले और हम अपने आप को वहाँ पर एक स्टेबल कंट्री बना सकें।
ज़बरदस्त, अच्छा लगा आपसे बात करके, काफ़ी ज़्यादा आप नॉलेज रखते हैं इस हवाले से। मुझे बस लास्ट में ये बताएं, इंडिया ने ये जो एक प्रोजेक्ट बनाया है, एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? इंडिया की ये कामयाबी है, इंडिया का एक अच्छा स्टेप है अपनी नेवी को लेकर, डिफेंस को लेकर, या फिर आप समझते हैं कि अब के दौर में इस तरह की चीज़ें मैटर नहीं करती?
देखें, मिकावली एक बहुत बड़ा ना थिंकर रहा है, उसने ये कहा था कि जब स्टेट के काम में वहाँ पर मोरालिटी और रिलीजन काम नहीं कर रहे होते, तो यहाँ पर मोरालिटी तो नहीं है ना कि अगर वो हम चाहें कि उसको नहीं करना चाहिए, बट उसकी अपनी मर्ज़ी है। जब हम ग्लोबली वो
हाँ बिल्कुल, लेकिन अपनी एक राय होती है ना। आप देखें, अब मैं आपसे ओपिनियन ले रहा हूँ तो ये आपकी एक ओपिनियन ही सिर्फ रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं कि आपके ख्याल में अब दुनिया को या किसी कंट्री को अपने अगर डिफेंस की बात की जाए या अपनी पॉलिसीज़ की बात की जाए तो किस एंगल के साथ लेकर चलना चाहिए। मैं सिर्फ एक राय ले रहा हूँ।
सिक्योरिटी भी ज़रूरी है और इकॉनमी भी ज़रूरी है। उनके लिए जो इकॉनमी है वो 1.5 ट्रिलियन के लगभग बिलियन डॉलर के है, वो उसमें अच्छे हैं और और भी इंप्रूव कर रहे हैं। अभी वीट वो इंपोर्ट कर रहे हैं, सॉरी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा जितनी भी बड़ी बड़ी चीज़ें हैं वो कर रहे हैं, रशिया से तेल वो ले रहे हैं, वो अपनी इकॉनमी बहुत अच्छे जा रहे हैं। तो सिक्योरिटी में भी उनको खतरा है चाइना से है, चाइना की बहुत बड़ी सुपर पावर है और एक न्यूक्लियर कंट्री भी उससे थ्रेट है, तो वो अपने आप को और बेहतर बना रहे हैं, तो उसमें कोई कोई इशू नहीं है।
ज़बरदस्त, मैं ये भाई की इस बात से एग्री करता हूँ कि अगर आपकी इकॉनमी इस स्टेज पर है कि आप आप इकॉनमी वाइज स्टेबल हैं तो आपको चाहिए कि आप फिर डिफेंस पर भी पैसा लगाएं, लेकिन इकॉनमी को स्ट्रांग करना पहले है, उसके बाद आप डिफेंस को देखें। डिफेंस और इकॉनमी दोनों को ही मजबूत रखना लाजमी है। इंडिया का इन्होंने बताया कि वो इकॉनमी वाइज कुछ बेहतर हैं, बल्कि काफ़ी बेहतर हैं, इसलिए अगर उन्होंने अब ये चीज़, ये प्रोजेक्ट बनाया है तो ये एक अच्छी बात है। पाकिस्तान को चाहिए या पाकिस्तान की जो सरकार है, पाकिस्तान की हुकूमत है, उन्हें ये चाहिए कि वो अपनी इकॉनमी को बेहतर करें, उसके साथ साथ डिफेंस को देखें। अगर हमारा डिफेंस ज़्यादा मजबूत हो भी जाए, इकॉनमी मजबूत नहीं होगी तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम लोगों के मुख्ताज, दूसरी कंट्रीज़ के मुख्ताज होंगे।
हंड्रेड परसेंट मोहताज रहेंगे, आईएमएफ आपको पकड़ लेगा।
बिल्कुल, देखें ना, डिफेंस हमारा बहुत स्ट्रांग हो जाए, न्यूक्लियर पावर है, ये है, वो है, हमारी इकॉनमी जब गिर जाएगी हम क्या करेंगे?
देखिए इसमें एक और बात है कि अब पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसने, मैंने पहले बताया ना कि जियो स्ट्रेटजी से जियो इकॉनमी पे आए, अब अब ह्यूमन डेवलपमेंट पे बहुत काम कर रहे हैं। मसला ये नहीं कि तालीम आप दें, मसला ये है कि आप एक उनको मियारी तालीम दें, क्वालिटी वाइज तालीम दें, जिस पे जिसका उन, उनकी लोगों की लाइफ पे इम्पैक्ट पड़े उसका। तो डेफिनेटली जब
लोगों की लाइफ पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो डेफिनेटली हमारे कंट्री भी डेवलप।
निचले तबके तक निचले तबके तक तक ज़रूर जाएगा, वो ऐसे ही है।
बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा आपसे बात।
Thank you, stay blessed.
अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम, क्या करते हैं?
वालेकुम सलाम। वसीम, एम फिल।
एम फिल कर रहे हैं, ज़बरदस्त। जिस टॉपिक पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि इंडिया ने विक्रांत एयरक्राफ्ट कैरियर अपनी नेवी में शामिल किया है और इंडिया इस टाइम दुनिया का छठा कंट्री बन चुका है जो कि सलाहियत रखता है एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की इतने बड़े पैमाने पर। क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को भी, क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया का कहा यह जाता है कि डिफेंस में बड़ा कंपटीशन रहता है, तो पाकिस्तान भी ऐसा कोई एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएगा?
देखें जी कि पाकिस्तान तो ऑलरेडी वो एक एटॉमिक पावर है, ठीक है, और सारी दुनिया इस चीज़ का एतराफ़ करती है कि पाकिस्तान जो अपने डिफेंस वाइज वो कितना अथेंटिक और कितना वो स्ट्रॉन्ग है।
पाकिस्तान एटॉमिक।
तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और इंडिया ने अगर वो एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया तो वो पाकिस्तान के लिए नहीं बनाया, वो उन्होंने चाइना के लिए बनाया, क्योंकि उनका चाइना के साथ वो कन्फ्लिक्ट चल रहा है।
अच्छा, वो किसके लिए बनाया?
लद्दाख वाला पॉइंट भी आप वो पीछे जो उन्होंने किया था, मतलब लद्दाख वाली कंट्रोवर्सी आई थी, तो मेरे ख्याल में वो उन्होंने इसलिए बनाया। पाकिस्तान को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान को इतना एक्सपेंसिव जो एयरक्राफ्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को एयरक्राफ्ट बजाने बनाने की बजाय जो दूसरे अपने सेक्टर है ना, उनमें इम्प्रूवमेंट लानी चाहिए।
जैसा कि
जैसा कि हमारा हेल्थ सेक्टर है, हमारा एजुकेशन सेक्टर है, उसके अलावा डेवलपमेंट का स्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर का स्ट्रक्चर है। और पाकिस्तान में जो सबसे अशद ज़रूरत है वो डैम्स की है, क्योंकि रिसेंटली अभी जो करंट सिचुएशन चल रही है वो पूरी दुनिया जानती है कि फ्लड्स आए हुए हैं। तो अगर ये पहले प्री कॉशियस रहते, हम सारी चीज़ें पहले मैनेज करते, तो मेरे ख्याल में ये इस तरह की सिचुएशन नहीं बननी थी। तो पाकिस्तान को उनसे साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए कि वो हमारे लिए बना रहे हैं। पाकिस्तान ऑलरेडी जो है ना वो माशाल्लाह एटॉमिक स्टेट है और सारी दुनिया इसका एतराफ़ करती है कि
बड़ी अच्छी बात की है। और ये बड़ी आपने एक देखें पॉइंट को रेज़ किया है कि वो पाकिस्तान के लिए नहीं चाइना के लिए बना रहे हैं। चाइना के साथ एक कंपटीशन भी बनता है और चाइना के साथ उनके मामलात आए दिन ख़राब हुए रहते हैं। बड़ी अथेंटिक बात की है और ये पॉइंट जो आप देखने वालों के सामने लाए हैं। मुझे ये बताएं, आपने बोला कि पाकिस्तान को हेल्थ सेक्टर पर काम करने की ज़रूरत है, एजुकेशन पर काम करने की ज़रूरत है, तो क्या इंडिया को काम करने की ज़रूरत नहीं थी?
सर देखें, इंडिया जो इकोनॉमिकली पाकिस्तान से ज़्यादा हाई है, ठीक है, हमारे ऊपर जो फॉरेन डेप्ट हैं वो भी ज़्यादा हैं, फॉरेन कर्ज़े भी ज़्यादा हैं। उसके अलावा जो हमारा आईएमएफ के साथ प्रोग्राम चल रहे हैं, उनका तो कोई प्रोग्राम नहीं चल रहा। वो ऑलरेडी इकोनॉमिकली जो है ना वो स्टेबल हैं, इसीलिए उन्होंने, और उनका बनता भी है ये करना, उनका बनता भी एयरक्राफ्ट बनाना, बल्कि तो वो और भी चीज़ें चाहें तो बना सकते हैं, क्योंकि वो अपने सेक्टर में जो हैं इकोनॉमिकली स्टेबल हैं, उनका हेल्थ सेक्टर भी ठीक है, एजुकेशन सेक्टर भी ठीक है, और बाकी जो चीज़ें हैं वो उनके अंडर कंट्रोल हैं।
बड़ी ज़बरदस्त अथेंटिक बात की है।
हाँ
और यही चीज़ मैं जो मेरा एक माइंड माइंड सेट है, मैं भी यही कहना चाहता हूँ कि हम डिफेंस को बेहतर करें, मज़ीद बेहतर करें, लेकिन पहले इकानमी को बेहतर करें, पहले एजुकेशन सेक्टर को बेहतर करें, पहले हेल्थ सेक्टर को बेहतर करें। जब ये चीज़ें बेहतर होंगी तो हमें फिर ही डिफेंस का फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ डिफेंस जितना भी हमारा स्ट्रांग हो, क्या कहते हैं कि जितना भी स्ट्रांग हो, जब हमारी इकानमी गिर जाएगी तो हम डिफेंस का क्या करें।
देखिए, और किसी भी जो स्टेट की सोवरेनिटी है या किसी भी स्टेट की जो सालमियत है वो सिर्फ डिफेंस डिफेंस पे डिपेंड नहीं करती। डिफेंस के अलावा और भी बड़ी चीज़ें होती हैं। आपके मुल्क में बाईस करोड़ अवाम रह रही है, ठीक है, आपने उन अवाम का ख्याल करना है, उनके लिए फैसिलिटेशंस पैदा करनी है। अवाम ने तो जंग नहीं लड़नी, फ़र्ज़ किया
जंग लड़नी है भूख की, भूख की,
आप डिफेंस की बात करें, अवाम ने तो वो बंदूकें और गोलियां नहीं ना चलानी, अवाम ने तो अपने साथ जो उनके वो चीज़ें रिक्वायर हैं उन्हें उनकी ज़रूरत है,
पहले वो ज़रूरत पूरी
पहले वो ज़रूरत पूरी की जाए, उसके बाद जो है। और देखें डिफेंस डिफेंस की बात हो रही है, मैंने पहले भी आपको बताया कि पाकिस्तान जो है वो एक न्यूक्लियर स्टेट है, तो मैं समझता हूँ कि न्यूक्लियर स्टेट को किसी भी और जो इस तरह की इनिशिएटिव लेने
इस टाइम पे लेने की ज़रूरत नहीं है, जबकि हमें दूसरे बड़े मसाइल का सामना, जब ये मसाइल ख़त्म हो जाएं फिर हम एक ही बजाय दस बेड़े बनाएं,
हाँ। बिल्कुल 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 बनाएं, जो कुछ मर्ज़ी करें, लेकिन इस टाइम जो है वो सिचुएशन वो इस तरह की है कि पहले जो है ना अपने लोगों की तरफ तवज्जो दी जाए और अपने जो मुल्क की जो डिस्ट्रक्शन हुई है हमारी फ्लड से और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उनकी तरफ ध्यान दिया जाए, और बाकी ये काम बाद में होते रहेंगे I think.
फिर उसके बहुत शुक्रिया कि इंडिया ने Vikrant aircraft carrier बनाया है और इंडिया इस टाइम दुनिया का छठा ऐसा कंट्री बन चुका है जो कि ये सलाहियत रखता है कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर बनाए। पाकिस्तान का और इंडिया का डिफेंस में काफ़ी कंपटीशन देखने में आता है, ठीक है। उन्होंने ये बनाया है, क्या पाकिस्तान भी ऐसा कोई एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएगा या नहीं, बनाना चाहिए या नहीं, बना सकता है या नहीं, क्या समझते हैं?
एक्चुअली पाकिस्तान पहले जो है ना एटॉमिक न्यूक्लियर जो है ना उसमें उसमें काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुका है। तो वो
ठीक है, वो तो इंडिया भी एटॉमिक पावर है।
तो इसके बाद मेरे ख्याल में कोई डिफेंसिव मोड बनता नहीं है, ठीक है।
ठीक है,
हमारे पास हर चीज़ है, मिज़ाइल हर चीज़ है, उनसे अच्छे मिज़ाइल हैं।
अच्छा,
अब इसके नाम पे अगर हम पैसा ज़ाया करते हैं तो वो बेवकूफ़ी है। जैसे इस टाइम फ्लड आया है तो उसको कंट्रोल करने के लिए हमें जो इन्वेस्टमेंट है वो एटलीस्ट डैम पे इन्वेस्ट करनी चाहिए थी।
बिल्कुल, ज़बरदस्त,
उसके अलावा हमें जो है ना ये इन्वेस्टमेंट जो है ना अच्छे घर बनाने चाहिए थे, जो सीवरेज लेवल है उसको बेहतर करना चाहिए था। उसके अलावा या ये पैसा एजुकेशन पे चलता,
ठीक है। अगर करता है पाकिस्तान, अभी कर नहीं रहा, मैं एक क्वेश्चन ही बस किया है कि अगर पाकिस्तान इस तरह का करता है वो करना चाहिए या हमें अपने एजुकेशन सेक्टर पे लगाने चाहिए, हेल्थ सेक्टर पे लगाने चाहिए?
हेल्थ सेक्टर और एजुकेशन पे लगाना चाहिए। अगर हेल्थ स्ट्रॉन्ग होगी और उसके बाद एजुकेशन स्ट्रॉन्ग होगी, बंदा मेंटली और हर लिहाज से जो है ना वो अच्छा रहेगा और वो जो है ना वो उसके पास जो व्यूज़ हैं वो बहुत अच्छी तरक्की कर सकता है।
और वो ठीक है, और वो उसका फ़ायदा डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसके कंट्री यानी हमारे कंट्री पाकिस्तान।
उसकी मुआशत पे है, उसकी मुआशत पे है। हर जो गरीब बंदा है उसको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उससे मुल्क स्ट्रॉन्ग होगा कि बनिस्बत सिर्फ आप उन लोगों की हिफाजत करेंगे जो गिने चुने यहाँ पे रह जाएंगे, ठीक है।
ठीक है, ठीक है,
क्योंकि पहले ही हमारे पास सब कुछ है, हमें ज़्यादा सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, क्योंकि अब अब शायद ऐसी कोई जंग होगी भी नहीं जो हमारी ऑब्जर्वेशन, बल्कि हमारी ऑब्जर्वेशन क्या पूरी दुनिया कह रही है अब जंग है इकॉनमी की।
हम एक्चुअली पहले जो थे ना वो थी बादशाहत का निज़ाम, सल्तनतें, वहाँ पे उस टाइम जो है ना एटॉमिक वॉर्स वगैरह नहीं थी, वो वेपन्स नहीं थे, सारे तलवारों पे वार करते थे। अब तो हर पास हमारे पास आ चुकी है। अब मुझे बताएं सौ सालों में कोई जंग हुई है? वो हो भी नहीं सकती। उसकी वजह यह है कि अब होगी तो सारे जो है ना
ऐसे नहीं, जंगें तो खैर हुई हैं पिछले सौ सालों में, कई जंगें हुई हैं, लेकिन आइंदा नहीं होने वाली।
एटमी एटमी प्लांट जो है ना वो यूज़ नहीं हुए, ठीक है।
ठीक है,
उस तरह की कोई न्यूक्लियर जो है ना वो इजम्पशन नहीं हुई। अगर वो होगी तो पूरी जो है ना वर्ल्ड इसके अंडर आएगी और और इसके असरात बहुत नेगेटिव होंगे।
ठीक, अंडर आएगी। आ जी जी,
तो बनिस्बत हमें एजुकेशन पे फोकस करना चाहिए।
एजुकेशन पे फोकस करना चाहिए। हाँ, हमारा एजुकेशन सेक्टर अगर बेहतर है, हमारी इकॉनमी अगर बेहतर है, तो फिर हमें चाहिए कि हम डिफेंस को भी मज़ीद बेहतर कर लें, लेकिन पहले इकॉनमी I think ज़्यादा मैटर करती है।
Economy is the super best solution. इसके अलावा हमें जो है ना अपने जो एजुकेशन पे इन्वेस्ट करें कि क्रैमिंग सिस्टम को ख़त्म करें।
उसमें हमें बताया नहीं जाता जी बच्चे ने सोलह कर ली, उसको पता ही नहीं उसने क्या करना है जी, उसने जॉब करता है, उसके बाद वो रोबोट सिस्टम नाइन टू फाइव।
ठीक है, उसे पता ही नहीं है। इवन डिग्री ख़त्म करके हम ये सोच रहे होते हैं कि अब हमने जॉब किस फील्ड में और किस कंपनी में करनी है। आप इस हवाले से जो मैंने question इनसे किया, सेम ही question आपसे है, क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि हमें अब न्यूक्लियर और ये वो बातों से निकल जाना चाहिए और हमें प्रेफरेंस देनी चाहिए बिजनेसेस को। हमें इकोनॉमी तब ऊपर जाएगी जब हम अपने कंट्री में बिजनेसमैन्स जनरेट करेंगे। हमारे यहाँ पे बिजनेसमैन्स हैं नहीं, हमारे यहाँ पे सिक्सटीन ग्रेजुएट जो है वो उसको पता ही नहीं कि करना क्या है, उसकी डायरेक्शन क्लियर ही नहीं है, उसका विजन ही नहीं है। तो
तो यही यही तो मेरा टॉपिक है कि अगर जितना पैसा हम डिफेंस पे लगा रहे हैं, डिफेंस हमारा नो डाउट अभी भी मजबूत है, आगे मज़ीद मजबूत भी हमें करना चाहिए, मज़ीद बेहतर करना चाहिए, लेकिन जब डिफेंस जितना भी हमारा बेहतर हो, इकॉनमी हमारी जो सी गिर जाएगी, जैसे श्रीलंका है, तो इकॉनमी हमारी ड्रा कर जाएगी, हम क्या करेंगे उस डिफेंस को, मुझे ज़रा बताएं।
देखिए जी, डिफेंस का मैटर इस कंट्री से है, अगर कंट्री रहेगी तो डिफेंस होगा, अदरवाइज़ डिफेंस का रखने का कोई फ़ायदा नहीं। तो कंट्री को बचाने के लिए यहाँ पे हमें फिर बात भाई की बिल्कुल दुरुस्त है, जैसे इन्होंने बोला कि इकोनॉमी नेसेसिटी है, इकोनॉमी को बिल्डअप करने के लिए हमें यूथ में वो जैसे कि आज़ाद चाय वाले हैं और ये डिफरेंट इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये बार बार पुश करते हैं कि आप बिजनेसेस की तरफ जाएं rather than going towards job and rather than going towards stuff like universities and.
और ये तो डिपेंड करता है ना हमारे एजुकेशन सिस्टम पे, हमारी गवर्नमेंट पे, कि वो कैसे हमारे जो यूथ है उसे अवेयर करती हैं, कैसे हमारे एजुकेशन सिस्टम को बेहतर करती हैं कि हमें हमें पता चले कि अब हमने करना क्या, हम हम इस टाइम इतनी कैपेसिटी रखते हैं कि हम ऐसा कुछ प्रोजेक्ट बना सकें।
हाँ जी, बनाना चाहिए, मेरे ख्याल में बिल्कुल बनाना चाहिए, क्योंकि हमारी उसके साथ इंडिया के साथ रहती है जंग, आ, मतलब कि ऐसे हालात मतलब कि अच्छे पॉजिटिव नहीं हैं, तो नेगेटिव ही रहते हैं मुसलसल, तो हमें भी उसके लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि अगर उनके पास इस किस्म के हथियार हैं या उनके पास ऐसा बहरी बेड़ा है तो हमें भी उसके उस तक मतलब उसके इक्वल रहना चाहिए या उससे ऊपर रहना चाहिए।
ठीक है, तो आपको बताता चलूँ उसका जो बजट है जितने में वो बना है तकरीबन बीस हज़ार करोड़ के लगभग का वो बजट है। क्या हम हमारी इकॉनमी इस टाइम इस पोजीशन पे है कि हम इतने पैसे लगा सकें डिफेंस सेक्टर पे?
नहीं, ये तो जेन्युइन सी बात है, ये तो ऑब्वियस बात है कि हमारी इकॉनमी अभी इतनी है नहीं कि बीस हज़ार करोड़ सिर्फ एक बहरी बेड़े पे हम लगा दें, हालांकि इतने लोगों के घर नहीं है, इतने लोग गरीब हैं और गुर्बत की रेशो ज़्यादा है।
और बड़ी बात यह है बड़ी बात यह है कि एजुकेशन सेक्टर पे अगर हम, ये मेरी एक पर्सनल सी बात राय है, आप इसे एग्री और डिसएग्री कर सकते हैं कि यही चीज़ें, ये पैसे अगर let's suppose ये करने पे पाकिस्तान, क्योंकि इकोनॉमिकली थोड़ा सा वीक है और इसके अलावा एजुकेशन सेक्टर आपको पता है हमारा कुछ ख़ास नहीं है, हम एजुकेशन सेक्टर पे लगाएँ, हेल्थ सेक्टर पे लगाएँ तो कैसा रहेगा?
हाँ। हम्म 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 हाँ जी, हाँ जी, अच्छा रहेगा। एजुकेशन से अच्छे अच्छे एजुकेशनिस्ट बन के निकलेंगे, वो मुल्क को सर्व करेंगे, उनसे इकोनॉमी बूस्ट होगी। और हेल्थ पे भी लगाना चाहिए, हेल्थ डिपार्टमेंट भी पीछे है, उस पर भी लगाना चाहिए इंशाअल्लाह।
ठीक है, ठीक है।
बेहतरी।
बेहतरी की उम्मीद है। आप इस हवाले से जो question किया है, अगर आपने सुना है तो ठीक, नहीं तो मैं रिपीट कर दूं।
रिपीट कर दें आप।
question ये है कि इंडिया ने Vikrant aircraft carrier अपनी नेवी में शामिल किया, एक बहरी बेड़ा है बहुत बड़ा। तो अब इस टाइम इंडिया दुनिया का छठा ऐसा कंट्री है जो कि ये सलाहियत रखता है ऐसा एयरक्राफ्ट बनाने की। पाकिस्तान को भी ऐसा कोई एयरक्राफ्ट बनाना चाहिए या नहीं?
जी बिल्कुल बनाना चाहिए। इससे यह है कि हम उनके मुकाबले में आएंगे या फिर ये कह लें कि हमारी इकनॉमिकल भी सही होगा।
नहीं, मुकाबले में कैसे आएंगे? देखें, इकॉनमिकली जब हम ये बनाएंगे, इकॉनमिकली हम मज़ीद शायद नीचे जाएंगे और मुकाबले में आने के चक्करों में ही शायद हम पीछे से पीछे जाते जा रहे हैं। नो डाउट डिफेंस अपना बेहतरीन रखना चाहिए, लेकिन किसी का मुकाबला हम क्यों करें? हमें तो अपने घर को देखना चाहिए, अपने एजुकेशन सिस्टम को देखना चाहिए, अपने लोगों को देखना चाहिए। क्या कहते हैं?
जी इस बात पे भी आपकी एग्री करता हूँ कि इससे ये है कि हमारे जो है काफ़ी डिपार्टमेंट वगैरह ये जो स्टडीज़ के हवाले से हेल्थ के हवाले से आपने बात की बेहतरी की तरफ जाएंगे।
ठीक है, वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। अच्छा, आ, ये जो मैंने बात की है, ये भाई ने कहा कि मुकाबले में हम आएंगे या मुकाबला करना चाहिए, आपको नहीं लगता कि अब जदीद दौर है, अगर मुकाबला करना है हम इकॉनमी में करना चाहिए, हम इस तरह की चीज़ें
इकानमी इकानमी में करना चाहिए, जैसे इंडिया में गूगल है, गूगल का हेडक्वार्टर इंडिया में भी है, ठीक है, अमेज़ोन है, अमेज़ोन प्राइम है, नेटफ्लिक्स का ऑफिस है, मज़ीद जो स्टारबक्स है, स्टारबक्स कॉफ़ी वो उधर है।
बड़ी ऐसी कंपनीज हैं जिनके,
इधर तो इंटरनेशनल फ्रेंचाइज बस दो ही हैं, एक मैकडोनल्ड और एक के एफ सी, उसके अलावा इधर है है ही कुछ नहीं।
ठीक है।
और उनकी IT
और IT के हवाले से बात की जाए तो शायद बिल्कुल हम
IT के हवाले से बात की जाए तो उनके जो उनके जो IT experts हैं वो हमसे बहुत आगे हैं।
ठीक है, ठीक है। और जो स्टारबक्स की आपने बात की है, मैं आपको बताता चलूँ कि आज ही की ये खबर है कि जो स्टारबक्स का सीईओ है उस कंपनी का, वो इंडियन बना है।
हम्म तो देख लें।
तो ये देखें, और इसके अलावा बड़ी ऐसी कंपनीज हैं जिनके सीईओ इंडियंस हैं।
हाँ जी जी, ये तो है, फिर वो ज़ाहिर बात है वो हर चीज़ में सुपीरियर हैं, ये बात माननी चाहिए और हमें अपने आप को उनके कैलिबर का लेना चाहिए और ये इसी तरह होगा।
ठीक है, ऐसे ही है, कंपटीशन करें, ज़रूर करें, लेकिन इकॉनमी में करें, पॉजिटिव चीज़ों में, मतलब हेल्थ सेक्टर में करें, एजुकेशन में करें, बजाय हम अगर जी उन्होंने डिफेंस बनाया, उनका उनका इकॉनमी हमारे से बड़ी मजबूत है, उनका हेल्थ सेक्टर, एजुकेशन सेक्टर बेहतर है, उन्होंने अगर डिफेंस सेक्टर में काम किया है तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम भी उसी में करें, हमें एजुकेशन में जाना चाहिए।
जी जी बिल्कुल, आपकी बात हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ।
बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा आपसे बात करके। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम, क्या करते हैं?
वालेकुम सलाम। हारिस अफजल। मैं एम फिल फ़िज़िक्स कर रहा हूँ यहाँ से।
ज़बरदस्त। आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि इंडिया ने रिसेंटली Vikrant aircraft carrier अपनी नेवी में शामिल किया है, जिसकी बहुत ज़्यादा लागत आई है उसे बनाने में, और इस टाइम इंडिया दुनिया का छठा ऐसा कंट्री है जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की सलाहियत रखता है।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
पाकिस्तान और इंडिया का डिफेंस में काफ़ी आपको पता है कंपटीशन रहता है, अब क्या पाकिस्तान भी ऐसा कोई एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएगा?
हम्म जी जी।
देखिए, बेसिकली डिपेंड करता है इकोनॉमिकल कैपेसिटी के ऊपर। हमारे पाकिस्तान की इकोनॉमिक कैपेसिटी वैसे नहीं है। हम एजुकेशन पे अगर वो चीज़ें पैसे लगाएं और हम ये समझते हैं, अगर हम ये चीज़ें समझते हैं कि उसी चीज़ को हम खुद बना के, वो खुद उस मटेरियल को बना के और लाने की कोशिश करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा पाकिस्तान के लिए।
हाँ, क्यों? लेकिन यह है कि हम ऐसी चीज़ें जो सी हैं पहले वो चाइना से या कभी तुर्की से या कभी इस तरीके से हम मंगवाते रहते हैं बजाय ख़ुद बनाने के।
हम्म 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 लेकिन वो अगर रॉ मटेरियल्स की बात की जाए, वो तो ज़ाहिर सी बात है रॉ मटेरियल्स, लेकिन अगर इसी चीज़ को अगर हम फार्मूले पे इम्प्लीमेंट करके वो चीज़ खुद बनाएं तो हमारे इकोनॉमिकली भी ठीक होगा और हमारे लिए बेनिफिशियल भी होगा, ताकि हम चीज़ों को बच सकते हैं।
अभी आज जो दौर है इकॉनमी का दौर है, बजाय वेपन्स के।
हम्म जी।
वेपन्स की बात कीजिए, नो डाउट बहुत मैटर करते हैं वेपन्स भी, लेकिन इकॉनमी की जंग चल रही है पूरी दुनिया में, तो आपको लगता है इस तरह की चीज़ें पाकिस्तान की ख़ास तौर पे जो इकॉनमी सिचुएशन है पाकिस्तान अफोर्ड कर सकता है, हमें इकॉनमी पर जोर देना चाहिए, हेल्थ सेक्टर पर जोर देना चाहिए, एजुकेशन पर जोर देना चाहिए, या फिर इस तरीके से हमें ये चीज़ें बनानी चाहिए?
हम्म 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 हम्म। देखिए, मेरा व्यू पॉइंट ये है कि अगर हम एजुकेशन पे ज़ोर दें, अगर एजुकेशन में हमारे इस तरह के लोग निकलते हैं, ऐसे इंजीनियर्स निकलते हैं जो इस तरह की सलाहियत रखते हैं कि वो खुद चीज़ों को बना सकते हैं और इन चीज़ों को खुद से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेहतर होगा एज़ कंपेयर कि हम दूसरों से इंपोर्ट तो करवाते हैं, हम चीज़ों को खुद बना के एक्सपोर्ट करें ताकि हमारे फाइनेंशियल इश्यूज़ भी ठीक हों और हमारे पास इन चीज़ों की अवेयरनेस ज़्यादा आए।
ठीक है, डेफिनेटली भाई ने बात ठीक की है कि अगर इंडिया ने अगर let's suppose बनाया है तो उनकी इकॉनमी हमारे से काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा स्टेबल है, तो इसलिए अगर उन्होंने डिफेंस के हवाले से अपना कोई स्टेप लिया है तो अच्छी बात है। लेकिन पाकिस्तान को चाहिए कि वो पहले अपनी इकॉनमी को बेहतर करें। नो डाउट डिफेंस बहुत मैटर करता है, लेकिन जब इकॉनमी हमारी कमज़ोर होगी तो डिफेंस जितना भी स्ट्रांग होगा शायद हम उस तरीके से डिफेंस नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से हमें करना चाहिए। क्या मैंने ठीक कहा?
जी सर, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा।
ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, पाकिस्तानी अवाम की राय, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स की राय आप तक पहुंचाई। और अगर इस हवाले से मेरी पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए तो मैं ये समझता हूं कि अब इकॉनमी की वार होगी। अगर किसी कंट्री के दरमियान जंग होती है तो वो इकॉनमी की जंग होगी। इसलिए इंडिया और पाकिस्तान दोनों को चाहिए कि जितना पैसा वो अपने डिफेंस पर लगाते हैं उससे अगर आधा पैसा भी वो अपने एजुकेशन सेक्टर पर लगाएँ, ख़ास तौर पर पाकिस्तान अगर उससे आधा पैसा अपने एजुकेशन सेक्टर पर लगाएगा, हेल्थ सेक्टर पर लगाएगा, तो वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए बहुत बेहतर होगा। ये मेरी पर्सनल ओपिनियन थी, आप में से कोई इसे एग्री भी कर सकता है और डिसएग्री भी कर सकता है। आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।